अलो दोस्तों के स्वाप लोग स्वागत है तो फिर से ट्राइब बहुत से नहीं से वीडियो में तो साम का पाच बज चुका है और कलोली बनाएगा भाई हो निकल चुके एक नई जर्मी पे नई सफर के लिए जारे भाई आपन मौनिया टू मंडरा एंपी के अंदर मंजला जबलपूर से करीब 100 से 120 किलमेटर के आसपास पड़ेगा तो वहां से भाई अभी लोडिंग करने चावल यहां के लिए तो अपन है मौनिया पिहार से 10 किलमेटर पहले परसत्व कोई घाउं करके होता है वहां पे आपको दिखाते हैं चावल जो लोडिंग हो रहा है कब स लोडिंग हो रहा है आप लोग निकले थे बाई 12 बजे के आसपास 11 बजे दो शूबह में और यहां पर दो बैसे शाट हो गया लोडिंग होना और तीन गंटे अभी लोडिंग हो रहा है ब्लास्ट छली बच्चा लोड करने के लिए यहां का भी दिखाते हैं आपको बैक क लोडिंग हो रहा है चावल पूरा कट्टे के लोडिंग हो रही है नया चावल है जो कि MP मंडला चारो तरफ डिलिवर होता है और यहां पर लोडिंग होने लिते हैं चलते हैं आके आपको भी दिखाते हैं राज के वाला राड है नीज पूरा के लिए और अपनी आपको गाडी दिखा सकता हूं भी जब्ड़ चुका है और यहां से हम निकल चुका है कि prisoner का ह्पास दोली नहीं है Luckily सब्सक्राइब करेंगे तो इसके बाद देखेंगे कहा रुकेंगे या चलते जाएंगे क्योंकि रिवा में आटी वाफ लोग जाते होंगे दोस्तों प्रोब्लम रहती है सीजित वैसे सब देख रहें के जाने में चलते हैं कितने टाइम लगता है मुद्सक्राइब करने भी तो अब चार वजे का पाही नहीं पारह करेंगे तो भी रुपना पढ़ता है ऑफटेन को ता कंपने को नाय तो लोगे आट हो गया है तो आपनों निकल गए तो पुरा रोड नाजी खाली दिग रहा है तुस्तु रात का आट बोज़ा है और जाने खाना करने के लिए रात का क्योंकि भाई घर से निकले तो थोड़ा बहुत खाना ही किये थे कि अभी जारे खाना करने उसके बाद यहां से चलेंगे तो डीजल भरवाएंगे चलो दिखाते हैं तो दोस्तो रात में खाना दे सकते हो हमारा मंसूर की दाल की भाई फ्राइब लगवाए है और रोटी यहीं वेट है का आज का खाना हमारा दो पहुंच के यहां पहले पिट्राइब है डीजर दलो जाहे है दी दलो आज करणा है ते बाद स्वेल को जाए बलाज कर दो देहित दो एक कॉल करते हो है आज तो बहुत कम नाव बज चुका है और पेट्रोल पर है थे आपको दिखाया भी यहां पे टंगी फूल करवार है यहां पर डील का भी रेट अब दिख रखते हो और गाड़ी खाड़ी हो चुकी है इस पेट्रोल पर हमेज़ा जाम लगा रहाता था लेकिन अभी पूरा खाली है डीजल भरा है और चंपी पाएं फ्री में 200 लीटर साधिक भरवाने पर और यहां पर डीजल जा रहा है दोस्तों टंगी और फूल करवाते देखते हैं कितना अब तो दोस्तों टंगी फूल हो गया फाइनली आपर देखते हैं तो 27,199 रुपे का यह तिन तो तीन लीटर और अपनी गाड़ी यह रही टंगी तो फूल हो गया दोस्तों अब देखते हैं निकलते हैं या रूपते हैं अभी तो डिसाइड नहीं किया हमने वाइन में स्टाइड कर देखते हैं यहीं के सोने वाले हैं शीब उटके यहां से निकलेंगे तो दोस्तों गूद मॉर्निंग इस इसी वीडियो आपको और आठ बच चुका है शुबचुका है यहां पे डियल फूल करवाया थे टंगी अपने तो वहां पे हैं लोग के सो गए थे त सब्सक्राइड के लिए जो कल हमने बताया था इसी वीडियो आपको और यहीं जीटी रोट थोड़ाई दूर और आएगा उसके बाद भाई देट्रा मोल्टिस हो जाएगा अपरो मेजयापूर के लिए तो आप देखे भी शुबशुबशुबशुबशुबशुबशु आप देखे लिए यह दो कि शायद आज से या आज सां से चब्या लड़े प्लेसे एका उट्री या समीति काई देखे लिए अब इक फुरा फोल रोट बील्ज देखे लेवरा है बाक है अब को जाना है और जाते हैं पहले और उसकाद अले बाद अरेस प्लेटरा उन्ते आपको इठाते हैं भी हूँ, आज क्या होता है, करसे होता है आज का दिंग करसा रदर क्ला ग्राइब कर फारे में, आपको बताया जाएगा आज करता हूं, सुबह सुबह का भी हूँ, और एनेज 35 नमबर रोड निवस कर रहे हैं, पूरा रूप और राकात है आपको बहुत लेकिन अभी तो भाई क्लियर है मोसम, इधर बाई दान जो गेहूं का फॉसल है, दीजे दिरे बाई, पकना स्टार्ट कर चुका है 10-15 दिन में कटनी स्टार्ट हो जाएगी, हमारा भी गेहूं बोया गया है, तो वो भी काटनी के लिए जाएगी एक स्टार्ट आएगा तो भाई देख दिया हूंगा, कटनी स्टार्ट का महिना में भाई होता है, तो इस्टार्ट हो जाएगी, तो इस अगे प्रेसर जारे है ये कटने के लिए कर दो दोपार का साड़े का रह चुका है, और भी जा रहे है खाना बनाने के लिए क्योंकि अभी डगमक कुट में पहुंचे हैं, यहां से ट्रपन कर जाएगा फिर हनवाना चेकोष्ट आ जाएगा, तो अपने को रिवा नौबए रात के बाद ही पार करना रहता है, कि प्यार्ट का प्रवल्म रहता है, इस बैसे जा रहे है खाना बनाने के लिए यहां प तो थोड़ी दूर आगे जाने के ट्राइं करेंगे, क्योंकि वहां पर एक पंखा लेना है, जरूरी है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रहती है, चलो खाना बनाते हैं, यह तेल डालते हैं, और तेल डालने के बाद थोड़ा जीरा डाल देंगे, पोरन के लिए, और उसके बाद जो अपना प्याज और मिर्चा काटके रखे हैं, लैसुन इसको डालेंगे, आना बनाते हैं दोफ्तों, और जो माईक अभी खरदे से हम तो उसका सपोर्टिंग कैसे करना है, क्या करना मालग निए चल भाए है, बार बार लोग हो जा रहा है, आप माईको चार्ज मे इसको भोजने के बाद दाल लेंगे सर्जी पुड़ा मासाला का सर्जी बनाएंगे आज, क्योंकि गर्मी का टाई में मासाला कमी खाओ तो अच्छा रहता है, पेस खंड़ा रखता है बाई, और कोई प्रोब्लम भी नहीं आती है, दाल चाओ खाओ या या कोई हरी सर्जी मासाले सर्जी बाकी यहां का भी नहीं बनाना पड़ता तो यही पर आजी होता है, यहां पर नब्बे रुपे में पूरा बड़त खाना खिलायाता है, तो यहां पर भी रूपे खाना घाते हैं हम लोग, बाबा के ढावे पे, तो अभी दोगर लब खाना बना रहे हो, अभी हमारा लाल हो चुका है, देखते हो यहां पर प्याज, अभी जा रहे हैं इसको सबजी जालने के लिए, पूरा निक्स जो काटे हैं, और इसको भूजेंगे, नमक हल्दी डाल देंगे, इसके बाद यह बनता रहेगा, यह पालक जो है, इसना लग रहा है, और यह पूरा, वहाज आई होगा सब्जी, अला कि अब दो तो टाइम जा रहा है, वो भी मतर यह सब नहीं मिलेगा आने वाड़े वक्ते में, मतर तो बिर्किल भी नहीं मिलता है, क्योंकि गर्मी के दिन में जेट गुआ सब्जी होता है ना, जो अपना गल्व की नेनुआ बोलत सब निकलता है, उस सीजन के इना पर खाना खाया तो अरचा रहता है, पेट के लिए भी और स्वास्थ के लिए भी, आइसे तो नासिक साइड में पन जाएंगे तो कई भी सीजन में कोई भी सब्दी धूने के तो में मिल जाएगा, तो यह सब प्रब्लम होती है, इसको थो नमक डाल देंगे इसमें, और इसमें नमक डाल देंगे, इसमें नमक डाल देंगे, अब सिंपल सा कुछ नहीं करना है, अपने को ढख देश को रख रहना है, कुछ दिरबाद टमाटर मिकाल के डाल देंगे, पस बन जाएगा हमारा खाना, अब चावल रेडी करते हैं, अब खाना करते हैं, और खाना करने के बाद आपको बताते हैं कहां पर क्या करना है, तो खाना करते हैं दोस्तों फड़ाक से, साम कर तीन बज चुका है, और यहां पर रूखे थे, बेजया को पार करके, अब थोड़ी सी धुख कम हो रखी है, साम कर टाइम हो गया है, अब निकल रहे हैं साड़े तीन हो चुका है और जाना अब इस पांचो किलिए उटेर राट बार में, यह कभी भी पहुचना है प बहुत ज़र में आट बर रहे हैं दोस्तो, रूप में गाड़ी चलाने से भाई, यहां तो पैर गरों से हैं और उपर रहे हैं वाई अब इंजल भी में होदा है तो फाइदा नहीं है, इंजल भी वाहिए से इतने बाती होड़ी तो मुझे जब रहे हैं यहां से रांके अब जाए इंगा ना गरभी में बहुत जादा है तो तो साम का टाइम हो चुका है तूरा अकरिन रूप चुका है अब अब हमाई एमपी में आउव बज के बास में रिवा आसर पजाश किली में रपकता है रोपना तो अब तो शे बजा है नो बजे यहां से निकिलेंगा राज में आप एक बास की रोकता नहीं है तो अब आफ रेगा फिर इन एंट 20 सम्भाग्गा रोट दिये रहा तो चॉर्वत किया गिमे आए आफ में का आई का गई आवे झाल